नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बताते चलूँ तो राजस्थान की सियासत में और भी बवाल देखने को मिल सकता है, क्योंकि मल्लिकार्जुन खड़गे ने अचानक से बड़ी बैठक बुलाई है दिल्ली में। बात की जाए सोमवार की तो सोमवार को ऑलरेडी यहाँ पर sukhjindersinghrandhawa और साथ ही साथ, अ, डोटासरा और केसी वेणुगोपाल यहाँ पर मौजूद थे, लेकिन वो राजस्थान पहुंच ही रहे थे कि उस बीच यहाँ पर बड़ी जानकारी सामने आती है कि मल्लिकार्जुन खड़गे ने अचानक दिल्ली में बड़ी बैठक रखी है, जिसकी वजह से यहाँ पर sukhjindersinghrandhawa जो प्रदेश प्रभारी है और यहाँ पर केसी वेणुगोपाल और यहाँ पर पीसीसी चीफ डोटासरा को वापस दिल्ली की तरफ, अ, मुड़ना पड़ा और उसके बाद यहाँ पर बड़ी बैठक रखी गई है। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि यहाँ पर ashok gehlot भी मौजूद होते नजर आएंगे, लेकिन sachin pilot का नाम इस लिस्ट में कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है। साफ तौर पे कहा जा रहा है कि बजट आने से पहले ये बैठक की जा रही है। बजट का इंतजार हर कोई पार्टी लगातार यहाँ पर कर रही है, लेकिन अगर देखा जाए तो देश में इस वक्त यहाँ पर गौतम अडानी का मामला लगातार चल रहा है, जिसकी वजह से बजट यहाँ पर धीरे-धीरे करके आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि उसकी तारीख फाइनल नहीं हो पा रही, जबकि 1 फरवरी को बजट आ जाता है, लेकिन इस बार तारीखों का ऐलान नहीं हो पा रहा। अब साथ ही साथ इसके, अ, बाद ये भी खबर सामने आई है कि गहलोत और पायलट के मामले को लेकर और राजस्थान में और भी जो हो रहे लगातार बवालों को लेकर ये बड़ी बैठक की जाएगी। इसमें यहाँ पर कहीं ना कहीं निर्णय लिए जाएंगे sukhjindersinghrandhawa की तरफ से, मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से, क्योंकि जब खड़गे यहाँ पर राष्ट्रीय अध्यक्ष बने थे कांग्रेस पार्टी के, तभी उनके सामने ये सबसे बड़ी चुनौती थी कि गहलोत और पायलट के मामले को जल्द से जल्द खत्म किया जाए, लेकिन उसको देखते हुए यहाँ पर काफी महीने बीत चुके हैं और अब चुनाव भी बहुत नजदीक है राजस्थान के। उससे पहले ही यहाँ पर काफी जगह के और चुनाव होने वाले, क्योंकि इस साल 9 जगह पर विधानसभा चुनाव है और चुनावों की तैयारी में लगातार सारी ही पार्टियां जुट चुकी है, जिसमें ममता बनर्जी हो गई, जिसमें कांग्रेस पार्टी खुद है, बीजेपी पार्टी और भी तमाम ऐसे छोटे दल जो लगातार यहाँ पर चुनावों में जीत हासिल करने के लिए लगातार यहाँ पर कोशिश करते नजर आ रहे हैं। लेकिन आखिरकार ये जो बड़ी बैठक यहाँ पर रखी जा रही है, इसके क्या मायने हैं, उसको लेकर भी ल-, जल्द ही यहाँ पर लगातार बड़ी खबर सामने आएगी कि आखिरकार जो गहलोत पायलट का मामला है उस पर कोई ना कोई सुझाव निकला है या नहीं निकला। और साथ ही साथ राजस्थान और उससे अलग बाकी राज्यों में जो भी दिक्कतों का सामना कांग्रेस पार्टी को करना पड़ रहा है, तो क्या मल्लिकार्जुन खड़गे सही से राष्ट्रीय अध्यक्ष साबित हो पा रहे हैं कांग्रेस पार्टी के या फिर नहीं, ये भी सवाल लगातार यहाँ पर बना हुआ है। लेकिन आपको क्या लगता है कि अब इस बैठक से कहीं ना कहीं ये जो सवाल लगातार बने हुए हैं, इनका जवाब यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा या फिर नहीं, इस पर राय जरूर दें और बाकी इसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।